हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Tet Fact Academy में। मैं हूं शशिकांत राय और आज जो है सुबह मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने बताया था कि जो है बिहार शिक्षा मंत्री का एक जो है बयान जो है मैंने न्यूज़ चैनल में देखा था, जिसमें उन्होंने कहा था कि डेली हम लोग जो है एक हज़ार नियुक्ति पत्र दे रहे हैं। तो उस पर जो मैंने वीडियो बनाया था उस पर कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि फेक है, झूठा है। तो भाई आप लोग न्यूज़ जो है थोड़ा देख लिया करो ताकि आपको जानकारी मिल जाए। और एक रिक्वेस्ट यहाँ पे और करना चाहते हैं कि सातवें चरण के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमारे चैनल को सपोर्ट करिए ताकि सातवें चरण में जो बहाली प्रक्रिया अपनाई जाए उसमें किसी प्रकार की कोई कमी ना हो, क्योंकि यहाँ पर हम जो है सातवें चरण से संबंधित जो है अनेक मुद्दे जो है अब अपने चैनल पर लेकर के आएंगे। इस पर जो है आप लोगों का जो है हमें सपोर्ट चाहिए होगा ताकि जो गलतियाँ हमारे चरण शिक्षक बहाली में देखने के लिए मिली हैं, चाहे वो टेक्निकली हो, चाहे एजुकेशन लेवल पे हो, चाहे बिहार टेट या सी टेट लेवल पे हो, उन सब चीज़ों के लिए जो है हम एक मांग करेंगे अपने चैनल के माध्यम से, वीडियो बनाएंगे जिसका आपको सपोर्ट अगर मिलेगा तो बिल्कुल हो सकता है कि बिहार शिक्षा विभाग भी जो है उसको जो है सुने, समझे और हम लोग को जो है सपोर्ट करें। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अभी का जो वीडियो है वो नियोजन पत्र के बारे में है और इस वीडियो को भी आपको जो है सपोर्ट करना होगा, इसको लाइक करना होगा, शेयर करना होगा। और जो भी शिक्षक अभ्यर्थी हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए आपको क्लिक करना होगा सब्सक्राइब बटन पे, बेल आइकन पे प्रेस करिएगा और ऑल पे क्लिक करना ना भूलिएगा ताकि सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। तो आइए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। वीडियो है नियुक्ति पत्र के ऊपर। जी हाँ, आपको जो है नियोजन पत्र है वो बिहार शिक्षा विभाग क्यों नहीं दे रहा है, इस पर मेरा एक सवाल है बिहार शिक्षा विभाग से, शिक्षा मंत्री जैसे डायरेक्ट मैं सवाल पूछ रहा हूं और ये सवाल जो है तभी उन तक पहुंच सकता है जब आप सभी लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस वीडियो को जितना लाइक करिएगा उतना ही ये वीडियो सजेशन में जाएगा। तो मेरा सवाल ये है कि क्या अभी तक एक भी डॉक्यूमेंट जो है वेरिफिकेशन नहीं किया गया है? बिहार शिक्षा विभाग और शिक्षा विभाग के जो मंत्री जी हैं उनको जो है एनआईसी पे जो है डाटा जो है अपलोड करवाना चाहिए जिनका वेरिफिकेशन हो चुका है। क्या ऐसे एक भी अभ्यर्थी नहीं है जिनका अभी तक जो है पूरा कंप्लीटली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हुआ है ताकि उनको नियोजन पत्र दिया जा सके? क्या बिहार शिक्षा विभाग इतना सुस्त काम कर रहा है? क्या ऐसी कोई भी नियोजन इकाई नहीं है जहां पर एक सीट या दो सीट थी या चार सीट थी और उनका अभी तक जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ही कंप्लीट नहीं हुआ? बहुत ही आश्चर्यजनक बात है। या तो फिर जो है बिहार शिक्षा विभाग की मंशा नहीं है नियोजन पत्र देने के लिए, कुछ ना कुछ उनके दिमाग में चल रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो है स्थिति जो है स्पष्ट करनी चाहिए बिहार शिक्षा विभाग को। और ये एनआईसी का पोर्टल जो बना के रखा है उसके माध्यम से आप जो है नोटिस जारी करिए और ये सूचना हम लोगों तक पहुंचाइए, शिक्षक अभ्यर्थी तक जो लोग सेलेक्ट हो चुके हैं। और ख़ास तौर से मैं ये उन नियोजन इकाइयों के बारे में बात कर रहा हूँ जहाँ पे एक एक दो दो सीटें थीं। तो मेरा कहना यह है कि जहाँ पर फर्स्ट फेज की काउंसलिंग हो चुकी, सेकंड फेज की काउंसलिंग हो चुकी, ठीक है, और जहाँ पे एक एक दो दो सीटें थी या किसी पर्टिकुलर कैटेगरी में ही सीट थी, तो क्या उन लोगों का अभी तक कोई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ ही नहीं? सिलेक्शन का लिस्ट आपने जारी कर दिया लेकिन आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हुआ है। कम से कम इतना तो मत छुपाइए, कम से कम शिक्षा विभाग को इतना जो है पर्दा नहीं डालना चाहिए। कम से कम कुछ ऐसी नियोजन इकाइयों को तो सेलेक्ट करें जहां पर जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम पूरा हो गया है और जो वेरीफाइड अभ्यर्थी हैं, जिनके डॉक्यूमेंट वेरीफाइड हो चुके हैं, कम से कम उनको तो नियोजन पत्र दे दे, ताकि जो है बिहार शिक्षक अभ्यर्थियों को ये जो है दिलासा रहे, भरोसा रहे, बिहार शिक्षा विभाग को भरोसा विश्वास कायम रहे कि उनको हाँ उनका डॉक्यूमेंट चेक हो रहा है और उनको भी नियोजन पत्र मिलेगा। कम से कम मैं एक बार फिर से कहता हूँ, रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, बिल्कुल सविनय मतलब निवेदन है, रिक्वेस्ट है, आग्रह है, प्रार्थना है, जो भी बिहार शिक्षा विभाग समझ ले, आप लोग जो है यहाँ पर जिन नियोजन इकाइयों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुके हैं उनको तो नियोजन पत्र जारी करिए, या बिल्कुल दिसंबर में ही जारी करेंगे। अगर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है तो आप उसको मीडिया में क्यों नहीं साझा करते? और ये टेक्निकल प्रॉब्लम भी मुझे मालूम है कि आपके पास कौन सी टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही है नियोजन पत्र ना देने में। इस पर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ कि जब तक स्थानीय निकाय के चुनाव नहीं हो जाते हैं और उनके जो अध्यक्ष नहीं चुने जाएंगे तब तक आप नियोजन पत्र दे ही नहीं सकते, भले आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका हो या ना हुआ हो। मेन प्रॉब्लम यही है। और यही नहीं, जब आपका जो है नियोजन इकाई के जो चुनाव हैं, स्थानीय निकाय के जो चुनाव हैं, जब उनका चुनाव हो जाएगा तब पर भी आपके पास एक टेक्निकल प्रॉब्लम फंसेगी और उस पर मैं बहुत जल्द वीडियो लेकर के आऊँगा। बिल्कुल जो है वो टेक्निकल प्रॉब्लम फंसेगी, तब पर भी आप नियोजन पत्र नहीं दे पाएंगे। तो इससे बढ़िया है कि आप अभी जो है नियोजन पत्र उन सभी अभ्यर्थियों को जो है देना शुरू कर दें जिनके डॉक्यूमेंट वेरीफाइड हो चुके हैं, ताकि उनकी नौकरी मिल सके। क्योंकि आने वाले समय में स्थानीय निकाय चुनाव जैसे ही होगा उसके बाद इस बहाली में नियोजन पत्र का पेंच बहुत ज़बरदस्त फंसने वाला है, ये आप बिल्कुल मान के चलिए। तो मेरा भाई एक रिक्वेस्ट है, आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि बिहार शिक्षा विभाग तक पहुँचे। और मेरी बस यही एक सिंपल सी रिक्वेस्ट है कि जितने अभ्यर्थियों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है और जिन नियोजन इकाइयों में एक या दो सीट थी वहाँ का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अगर कंप्लीट हो चुका है तो लोगों को नियोजन पत्र बांटने शुरू कर देने चाहिए, ताकि अभ्यर्थियों का विश्वास शिक्षा मंत्री पर बना रहे और बिहार शिक्षा विभाग पर बना रहे। बस इतना ही मुझे इस वीडियो में कहना था। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो जल्दी मिलते हैं अपने अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।